हेलो दोस्तों, आप सभी से बात करेंगे यहाँ पर हैप्पीएस्ट माइंड के बारे में। दोस्तों, इस कंपनी में यहाँ पर एक latest news आ चुकी है जिसका आपको काफ़ी बड़ा इम्पैक्ट देखने को मिलेगा और आप ज़रूर दोस्तों इस कंपनी के अंदर जो भी अपडेट आते हैं, छोटे बड़े कोई भी रहने दो, या यहाँ पर कंपनी तरफ से जो प्रेस रिलीज की जाती है उसको भी देखिए। और मैं आपको कहूँगा कि आप जितना हो सके उतना ऑब्जर्व कीजिए कंपनी के अंदर के एक्टिविटी को। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं और देख लेते हैं कि हैप्पीएस्ट माइंड में ऐसा क्या खास हो रहा है और हम पर कितना इम्पैक्ट इसका होगा, स्टॉक प्राइस पर कितना होगा, सभी ऑल अराउंड चीज़ें यहाँ पर डिस्कस करेंगे। और देखिए, आपको वीडियो अच्छा लगे पूरी तरीके से दोस्तों आप देखिए और उसके बाद अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करना और आपके रिकमेंडेशन जरूर दीजिए। वीडियो में कोई चेंजेस बदलाव चाहिए, कोई यहाँ पर बात समझ में नहीं आई वो पूछिए, आपको कोई न्यू स्टॉक के बारे में चाहिए तो बताइए, कन्वे कीजिए, कमेंट कीजिए दोस्तों। और साथ ही बताना चाहूँगा, आपको वीडियो यहाँ पर लेंदी लगे, बड़ा लगे तो स्पीड बढ़ा कर देखना, बिल्कुल कोई बात नहीं, यहाँ पर आप देखिए ज़रूर, आप तक अंडरस्टैंडिंग पहुँचनी चाहिए, आपके नॉलेज में इम्प्रूवमेंट होनी चाहिए। स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए यहाँ पर हैप्पीएस्ट माइंड की बात करें तो आज दोस्तों हैप्पीएस्ट माइंड में हमें काफ़ी बढ़िया तरीके से जो मार्केट में तेज़ी थी उसमें हैप्पीएस्ट माइंड इन्वॉल्व होते हुए नजर आया और साढ़े तीन परसेंट के करीब की तेज़ी इसमें देखने को मिली है। और देखिए आज जो नया अपना ओपनिंग और क्लोजिंग इसने किया है, यहाँ पर देख सकते हैं आठ सौ बासठ रुपये का यहाँ पर हाई किया, लो यहाँ पर आठ सौ चौबीस का इसके अंदर इसने परफॉर्मेंस किया है आज। और एक अच्छी बात आपको बता दूं कि स्टॉक अभी उम्मीद से अच्छा रिटर्न जनरेट कर कर देगा और इसमें यहाँ पर इतनी भी क्वालिटी है कि ये कंपनी आपको रिटर्न कमा कर दे बोलकर। अब मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ तो उसके पीछे के रीज़न भी मैं आपको बताऊंगा। देखिए अब यहाँ पर बहुत समय से ये निवेशक के कमेंट है कि सर हम खरीदे किस लेवल पर, तो मैं आपको बता दूं आप जो अभी फ़िलहाल आठ सौ पचास रुपये का लेवल देख रहे हैं ना, ये बहुत ही अच्छा ही लेवल रहेगा आपके लिए। और जो लोग आठ सौ रुपये या यहाँ पर जो अभी हाईएस्ट करेक्शन अभी देखने को मिला है, जो इसका आप देख सकते हैं कितना, तो इसने सात सौ यहाँ पर अस्सी रुपये तक का, अस्सी यहाँ पर हम कह सकते हैं कि इस लेवल तक इसने जो परफॉर्म किया है लो प्राइस का, तब भी आप यहाँ पर एंट्री लिए हो तो भी सही है। और मैं आपको कहूँगा जितना हो सके आप यहाँ पर नौ सौ के अंदर ही खरीदारी कीजिए। आप बोलेंगे सर नौ सौ के अंदर क्यों? क्योंकि देखिए एक सूटेबल और अच्छे डिस्काउंट में ये स्टॉक इस लेवल तक चलेगा और आपके लिए ये गुड अपॉर्चुनिटी हम कह सकते हैं। जो खरीदारी करना चाहते हैं उनके लिए बताना ज़रूरी था। अभी न्यूज़ क्या है उसको पहले अंडरस्टैंडिंग करेंगे एंड then यहाँ पर अदर चीज़ें डिस्कस कर लेते हैं।
दोस्तों देखिए, मॉर्गन स्टैनली तरफ से सेल किया गया हैप्पीएस्ट माइंड का स्टेक, ये आपने न्यूज़ पढ़ी होगी, बट आपने प्रॉपर तरीके से देखा क्या क्या हुआ है, मैं आपको वो बताऊंगा। देखिए न्यूज़ किसी के पास पहुंची होगी, नहीं पहुंची होगी, देखी होगी, बट मेरा काम है आपको कुछ डिटेल बताना। देखिए नया फिफ्टी जो लो इसने बनाया हैप्पीएस्ट माइंड ने, उसके पीछे यहाँ पर मॉर्गन स्टैनली ने जो स्टेक सेल किया उसका इम्पैक्ट देखने को मिला, बट आपने ये देखा ही नहीं उसके बाद क्या हुआ। अब मैं आपको बताऊंगा। देखिए global brokerage firm Morgan Stanley today sold over the thirty lakh share of mid cap IT stock IT firm Happiest Mind Technology and यहाँ पर देखिए उसका इम्पैक्ट क्या हुआ, 785 तक ये डाउन गया पूरी तरीके से। बट यहाँ पर अभी देखिए अभी चेंजेस कैसे हुए हैं। साथ ही मैं आपको बताना चाहूँगा दोस्तों, जैसे इन्होंने यहाँ पर तेरह लाख चौदह हज़ार पंचावन इतने जो शेयर यहाँ पर बेचे क्या, उसी तरीके से यहाँ पर आप देखिए उन्नीस लाख उनचालीस हज़ार तीन सौ पच्चीस शेयर भी यहाँ पर ब्रॉड किए गए। और वो किसने किए देखिए, यहाँ पर देखिए प्लूटूज वेल्थ मैनेजमेंट कंपनी, जो यहाँ पर हम कह सकते हैं, और उन्होंने कितने पर आठ सौ रुपये के भाव पर ही यहाँ पर बाय किए और मॉर्गन स्टैनली ने बेचे कब, आठ सौ के भाव पर ही है। तेरह हज़ार के बिकवाली हुई है, सॉरी तेरह हज़ार नहीं तेरह लाख के, और यहाँ पर उन्नीस लाख के भी ज़्यादा यहाँ पर शेयर खरीदे गए हैं। ये होती देखिए पावर। मैं आपको ये समझाना चाहूँगा कि सेल हो गई, कोई बेच कर निकल गया तो कोई खरीद भी रहा है, ऐसी बात नहीं कि निगेटिव लेना और अपना यहाँ पर माइंडसेट चेंज करना। मैं कहता हूँ कि कंपनी में आपको दोनों तरीके से सोचना चाहिए और वो देख सकते हैं लोग जो यहाँ पर जानकारी आदि लेकर घूम रहे हैं और कमेंट भी करते हैं कि सर आप बोल रहे हैं कि इसमें बाइंग करनी चाहिए, बड़े ब्रोकरेज फर्म बेच कर निकल रहे हैं। यहाँ पर आप देखिए कोई पैसे निकालना चाहता है तो उसको यहाँ पर रोक नहीं सकते। हजारों कंपनीज है, अच्छे से अच्छे उसमें सब बेचते हैं और कोई भी प्रॉफिट बुकिंग करता है होने दो, बट हमें ये बात पता है ना इसमें दम है तो हमने रहना चाहिए। और मैं तो यही बात कहता हूँ कि मिड कैप स्मॉल कैप ये ज़रूर आपके पोर्टफोलियो में रहने चाहिए, क्योंकि ये तो ऑक्सीजन देते हैं और पूरी तरीके से परफॉर्म भी करते हैं रिटर्न। यहाँ पर दोस्तों आई होप आप पूरी तरीके से डिटेल अंडरस्टैंडिंग कर चुके होंगे। हैप्पीएस्ट माइंड के अंदर आप यहाँ पर निवेश कर सकते हैं और इस कंपनी में एक ही बात याद रखकर निवेश करना कि हम यहाँ पर लंबे समय का दाव लगाने वाले हैं और हमें यहाँ पर रिटर्न जनरेट होने की पूरी जो यहाँ पर डिटेल है वो कंपनी का बिजनेस देखकर ही समझ में आती है। मैं कहता हूँ कि आईटी सेक्टर में ऐसा कोई यहाँ पर बिजनेस नहीं है जो बंद होगा, बिल्कुल कहूँगा बंद कोई भी नहीं होगा। इतनी डिमांड है दोस्तों, आप यहाँ पर देखिए पूरे वर्ल्ड में यहाँ पर इंडिया की जो आईटी कंपनीज है क्या यहाँ पर रैपिडली जीडीपी में ग्रोथ करके दिखा है, बोल तो जीडीपी में परसेंटेज बढ़ रहा है इनका। अभी दो हज़ार बीस सत्रह तक आपको यहाँ पर पिछला डाटा बताना चाहूँगा, सात परसेंट के करीब का उनका जीडीपी में वेटेज है आईटी कंपनियों का, जो आईटी से अर्निंग होती है इंडिया को। तो आप देख रहे हैं कितना बड़ा जीडीपी में वेटेज रखते हो इंडिया के ग्रॉस डोमेस्टिक डोमेस्टिक जो प्रोडक्ट होता है उसके अंदर। तो काफ़ी अच्छी बात है और आप यहाँ पर इन्वॉल्व हो सकते हैं। Thank you.